हेलो एब्रीवन आप में से बहुत सारे लोगों ने मुझसे ये पूछा है कि फ्लाइट में इलकोहल या शराब की कितनी कौंटिटी लेके ट्रैवल कर सकते हैं तो चलिए इस वीडियो में डिटेल में जानते हैं अगर आप इंडिया में एक स्टेट से दूसरे स्टेट में ट्रैवल कर रहे हैं और वो ड्राइ स्टेट नहीं है यानि कि अगर वहाँ पे अलकोहल बैन नहीं है तो आप अपने चेकिन बैग में मैक्सिमम पाश लीटर अलकोहलिक ड्रिंक या शराब लेके ट्रैवल कर सकते हो ये जो अलकोहलिक ड्रिंक है उसमें अलकोहल की मात्रा 70% से जादा नहीं होनी चाहिए अलकोहलिक ड्रिंक अच्छे से पैक होनी चाहिए जिससे कि वो लीग या डामिज ना होने पाए अगर अलकोहलिक ड्रिंक में अलकोहल की मात्रा 24% से कम है तो आप कितनी भी quantity लेके travel कर सकते हो फिर उसमें ये 5 लिटर वाली limitation नहीं है अब बात कर लेते हैं कि क्या hand bag में alcohol लेके travel कर सकते हैं अगर आपने airport पे duty free shop से alcohol खरीदी है तो आप maximum 1 लिटर alcohol अपने hand bag में लेके travel कर सकते हो अगर आप फॉरण से इंडिया आ रहे हो तो आप maximum 2 लिटरल को हल अपने साथ लेके travel कर सकते हो अगर आपके और questions हैं तो आप comment box में पूछ सकते हो आपको ये वीडियो पसंद आई है तो please like करें